नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Technical Gyan यूट्यूब चैनल में। मैं हूं prabhakar पांडे। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी बात बताने वाला हूं, आप चौंक जाएंगे। जी हां, आपको पता चल जाएगा कि चार सौ अट्ठानबे रुपये का Jio recharge कैसे दे रहा है, क्या है पूरा प्रोसेस और कैसे क्या कुछ करना होता है, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। और जब आप जान जाएंगे कि Jio recharge चार सौ अट्ठानबे रुपये का कैसे देता है, क्या है उसके पीछे का लॉजिक और क्यों ऐसा कर रहा है। आपके व्हाट्सएप पर बहुत से ऐसे मैसेज जरूर आए होंगे दोस्तों कि jio के 50 करोड़ यूजर्स पूरे होने पर आपको मिल रहा है चार सौ अट्ठानबे रुपये का Diwali Offer jio की तरफ से, रिचार्ज बिल्कुल फ्री। तो दोस्तों आपको मैं बता दूं कि जो ये मैसेज आपके व्हाट्सएप ग्रुप में, आपके व्हाट्सएप नंबर पर सर्कुलेट किया जा रहा है, तो आप इससे सतर्क हो जाइए, सावधान हो जाइए, नहीं तो आपके बैंक में अगर एक हज़ार रुपये से एक लाख रुपए तक के भी पड़े होंगे, सारे खत्म हो जाएंगे एक मिनट में। आपका दिवाली गिफ्ट तो नहीं मिलेगा, लेकिन आपका दिवाला जरूर निकल जाएगा। कैसे दिवाला निकल जाएगा और क्या होगा ये आप जान लीजिए मेरे मोबाइल स्क्रीन पर।
मेरे प्यारे दोस्तों, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि दिवाली का जो गिफ्ट चार सौ अट्ठानवे रुपये का है, वो क्या मैसेज सर्कुलेट हो रहा है सबके व्हाट्सएप के ग्रुप में, आप देखिए। सबसे पहले मैं व्हाट्सएप ओपन करता हूं अपना, और यहां पर मैं एक ग्रुप अपना ओपन कर लेता हूं। इस ग्रुप में मेरे मैसेज आए हुए हैं बहुत से, और आपको जो मैसेज मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ वो मैसेज ये है, ये मैसेज है और यहाँ पर लिखा हुआ है jio free चार सौ अट्ठानवे Recharge offer, और jio के 50 करोड़ यूजर्स के खुशी में Jio Diwali offer दे रहा है सभी इंडियन यूजर्स के लिए। तो यहाँ पर एक लिंक दी हुई है, इस लिंक पर लिखा हुआ है क्लिक कीजिए। अभी मैं इस लिंक पर क्लिक कर रहा हूँ और आपको बता रहा हूँ क्या रियलिटी है। यहाँ पर देख लीजिए, सबसे ऊपर लिख कर आ गया है the site में कंटेंट पोटेंशियल रिस्क। अगर रिस्क लेना है तो आप इस साइट पर ओके करिए, क्लिक करिए, नहीं तो क्लिक मत करिए। तो
दोस्तों जब आप ऐसे किसी भी वेबसाइट पर क्लिक करते हैं तो सबसे पहले आपको ऊपर देख लेना चाहिए कि वो वेबसाइट सिक्योर है और जिस वेबसाइट को मैंने ओपन किया है क्या वो वही वेबसाइट है या फिर किसी अदर नाम से वो वेबसाइट है। क्योंकि दोस्तों ये जो पेज आपने अभी मोबाइल पर मेरे देखा, ये पेज एक किसी हैकर्स के द्वारा डेवलप किया जाता है और इस पेज को जो डेवलप किया जाता है, इस पेज पर आपके सारे डाटा को ले लिया जाता है। आपके सारे डाटा का नाम, आपका नाम, पापा का नाम, घर का नाम, आपका मोबाइल नंबर, ईमेल एड्रेस, ये सारा डाटा आपका कलेक्ट कर लिया जाता है जो हैकर्स होते हैं उनके थ्रू। अब वो कलेक्ट करके आपका डाटा कहीं पर भी कभी भी यूज कर सकते हैं बिना कोई दिक्कत के। तो आप हमेशा सतर्क रहें जब भी आपके पास ऐसा कोई मैसेज आए। ऐसा मैसेज आने से पहले आप सबसे पहले क्लिक करने की बजाय सबसे पहले इस मैसेज को डिलीट करें और किसी और के पास कभी ना सर्कुलेट करें। ऐसा मैसेज सर्कुलेट करने से आपके अकाउंट का पैसा जो है ख़त्म हो सकता है और आपकी पर्सनल डिटेल लीक की जा सकती है दोस्तों, जिससे आपको प्रॉब्लम हो सकती है। ये एक जानकारी थी जो मुझे लगा आपको बताना चाहिए। दोस्तों ऐसे ही वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन पा सकते हैं। मिलूंगा मैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, अपना ख्याल रखें, शुभ रात्रि।